दोस्तों, आज के समय में बिल गेट्स को भला कौन नहीं जानता होगा। बिल गेट्स दुनिया की सबसे बड़ी सॉफ्टवेयर कंपनी माइक्रोसॉफ्ट के सह संस्थापक और Bill and Melinda Gates Foundation के सह अध्यक्ष हैं। उनकी अनुमानित कुल संपत्ति लगभग 124 बिलियन डॉलर है। 28 अक्टूबर 1955 को अमेरिका के सिएटल में जन्मे विलियम बिल हेनरी गेट्स एक प्रसिद्ध अमेरिकी बिजनेसमैन हैं। एक समय था जब वह दुनिया के सबसे अमीर व्यक्ति हुआ करते थे। बिल गेट्स जब 32 साल के थे, तभी उनका नाम अरबपतियों की फोर्ब्स सूची में आ गया था। गेट्स को दानवीर भी कहा जाता है। आइए जानते हैं बिल गेट्स से जुड़े कुछ रोचक तथ्य। बिल गेट्स किताबों के बहुत शौकीन हैं। उन्होंने दावा किया है कि वो हर साल कम से कम 50 किताबें पढ़ते हैं। उनका कहना है कि पढ़ने के दो फायदे होते हैं। एक तो नई नई चीज़ें सीखने को मिलती हैं और दूसरी समझ का परीक्षण हो जाता है। अपनी किशोरावस्था के दौरान बिल गेट्स ने वर्ल्ड बुक इनसाइक्लोपीडिया किताब की पूरी सीरीज पढ़ लिया था। बिल गेट्स जिस घर में रहते हैं, उसकी कीमत करीब 800 करोड़ रुपए है। इसमें स्विमिंग पूल सहित सभी सुख सुविधाएँ सब मौजूद हैं। बिल गेट्स ने अपना पहला कंप्यूटर सॉफ्टवेयर प्रोग्राम सिर्फ तेरह वर्ष की आयु में बना लिया था। बिल गेट्स कहते हैं कि यदि मैं माइक्रोसॉफ्ट में काम नहीं करता तो मैं आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के फील्ड में एक रिसर्चर होता। उनका मानना है कि आने वाले कुछ वर्षों में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बहुत सारी इंसानी नौकरियों को अपने कब्जे में ले लेगा। अतः जो रोबोट इंसान की नौकरी लेता है, उस पर टैक्स लगना चाहिए। बिल गेट्स को अंग्रेजी के अलावा कोई और भाषा नहीं आती है। उन्हें अपने जीवन में सबसे बड़ा अफसोस यही है। उन्होंने एक बार कहा था कि मुझे कोई विदेशी भाषा नहीं आती है, इसका मुझे अफसोस है। जब उन्नीस सौ सत्तानवे में एप्पल कंपनी दिवालिया होने की कगार में थी, तब माइक्रोसॉफ्ट ने अपने प्रतिद्वंदी कंपनी एप्पल में डेढ़ सौ मिलियन डॉलर का निवेश किया और एप्पल को दिवालिया होने से बचाया था। कंप्यूटर में इस्तेमाल होने वाला विंडो ऑपरेटिंग सिस्टम जिसे माइक्रोसॉफ्ट कंपनी ने बनाया है, ये 75 प्रतिशत हिस्सेदारी के साथ दुनिया का सबसे लोकप्रिय डेस्कटॉप ऑपरेटिंग सिस्टम है। बिल गेट्स का लक्ष्य 30 साल की उम्र तक पहुंचने से पहले एक करोड़पति बनना था, लेकिन वे 31 साल की उम्र में ही एक अरबपति बन गए। बिल गेट्स 31 वर्ष की आयु में सन उन्नीस सौ सत्तासी में सदी के सबसे कम उम्र के अरबपति तथा उन्नीस सौ सत्तानवे में यह दुनिया के सबसे अमीर व्यक्ति बन गए थे।
बिल गेट्स ने जिस स्कूल से पढ़ाई की, वह यूएस का इकलौता स्कूल था जहाँ पर कंप्यूटर सिखाया जाता था। गेट्स ने अपने स्कूलों द्वारा किए गए संविधिक मूल्यांकन परीक्षा में 1600 में से 1590 अंक प्राप्त किए थे। गेट्स ने अपना पहला कंप्यूटर प्रोग्राम अपने स्कूल में साधारण इलेक्ट्रिक कंप्यूटर पर लिखा था। यह एक बहुत ही प्रसिद्ध गेम टिक टैक टो का ही एक रूप था। अल्टेयर बेसिक माइक्रोसॉफ्ट द्वारा बनाया गया पहला प्रोडक्ट है। जब उनके स्कूल को गेट्स की कोडिंग क्षमताओं के बारे में पता चला तो उन्हें कक्षाओं के लिए टाइम टेबल सिस्टम बनाने के लिए कंप्यूटर प्रोग्राम लिखने का मौका मिला। जब गेट्स और एलन स्कूल में थे, तब उन दोनों ने पॉल गिलबर्ट के साथ मिलकर एक कंपनी की शुरुआत की थी। उन्होंने ट्रैफोडेटा 8008 नामक कंप्यूटर बनाया था, जो कि रोड पर लगे ट्रैफ़िक काउंटरों से डेटा पढ़ने और ट्रैफ़िक इंजीनियरों के रिपोर्ट बनाने के काम करती थी। बिल गेट्स ने 1975 में अपनी पढ़ाई पूरी किए बिना हार्वर्ड छोड़कर अपने बचपन के दोस्त पॉल एलन के साथ माइक्रोसॉफ्ट नामक सॉफ्टवेयर कंपनी की स्थापना की थी। लेकिन अपने पिता को दिए गए वादे को पूरा करने के लिए वे 32 साल बाद कॉलेज वापस गए और 2007 में हार्वर्ड यूनिवर्सिटी से मानद डिग्री प्राप्त की। बिल गेट्स ने अब तक लगभग 28 अरब यूएस डॉलर का दान दिया है और अभी भी ये जारी है। बिल गेट्स द्वारा दिए गए हेल्थ डोनेशन से अरबों लोगों की ज़िंदगी बचाई जाती है। बिल गेट्स 2022 तक 75.8 बिलियन डॉलर की संपत्ति दान कर चुके हैं। दुनिया के सबसे बड़े परोपकारी लोगों में बिल गेट्स जमशेद जी टाटा के बाद दूसरे नंबर पर आते हैं। प्रत्येक वर्ष बिल गेट्स हेल्थ फाउंडेशन ने विश्व स्वास्थ्य संगठन की तुलना में विश्व स्तर पर स्वास्थ्य के लिए अधिक पैसा खर्च किया है। हर साल बिल गेट्स अपने दान की समीक्षा करने और विश्व स्तर पर जागरूकता पैदा करने के लिए भारत आते हैं। 1977 में उन्हें बिना लाइसेंस के ड्राइविंग करने के जुर्म में न्यू मैक्सिको में गिरफ़्तार किया गया था। गेट्स को कारें बहुत पसंद हैं। गेट्स की सबसे मनपसंद कार उन्नीस में खरीदी हुई पोर्च 911 है।
एक साक्षात्कार में गेट्स ने स्वीकार किया कि कंप्यूटर में लॉगिन करने के लिए control plus alt plus delete button का कॉम्बिनेशन एक प्रकार की गलती थी। बिल गेट्स और एप्पल के सह संस्थापक स्टीव जॉब्स बहुत अच्छे मित्र थे। जब स्टीव जॉब्स हॉस्पिटल में थे, अंतिम सांस ले रहे थे, तब उनके पास गेट्स का दिया हुआ एक लेटर था। 100 बिलियन डॉलर से भी अधिक की अपार संपत्ति होने के बावजूद गेट्स के बच्चों को सिर्फ 10 मिलियन डॉलर ही मिलेंगे, जो कि उनकी संपत्ति का 0.2 परसेंट हिस्सा भी नहीं है। उन्नीस सौ चौरानवे में बिल ने अपनी पुरानी प्रेमिका मेलिंडा से शादी की थी, जिनसे उन्हें तीन बच्चे हैं, बेटी जेनिफर कैथरीन और फोबे एडले और बेटा रोरी जॉन। दोस्तों, आपको यह वीडियो कैसी लगी कृपया हमें कमेंट करके बताएं तथा वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद। जय हिंद।